अगर आप ये क्लास को देखते हैं अगर आप ये क्लास को देखते हैं एकदम MCQ के स्टाइल में हम लोग हर एक पॉइंट को ब्रेक करेंगे relevant जो concept हो सकते हैं उन concepts को भी देखेंगे ताकि आप कर सके अपने SSE के exam में 100% score grammar के section में vocabulary की class तो पहले सारी है तो वो भी आप playlist में जाके देख सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं देखें आज की सबसे पैली क्लास देखो सबसे पहला ये जो question है ना मारा इस question में लिखा the government has implemented several new policies ठीक है अब देखना कितना important concept इसमें यूज में आ रहा है लिखा the government has implemented several new policies to tackle the issue of unemployment but there are still many people so remain jobless देखें कुछ ऐसे noun होते हैं ना बिटा कुछ ऐसे noun होते हैं जिनका आप जो है वो plural form अगर बनाते हो तो statement right नहीं क्या होगा wrong होगा अब जैसे यही word देख लो आप people तो people का मतलब क्या होता है लोग और यह अपने आप में ही कैसा होता है plural तो जब यह अपने आप में ही plural है तो फिर इसका plural क्यों बनाओगे भी या यानि अगर आप इसमें ask लगाते हैं तो statement right नहीं क्या होगा wrong हाँ एक जग अपने people's लिखा जाता है लेगिन इसका मतलब हो जाता है नागरिक यानि इसी को हम लोग कह देते हैं citizen कुछ और भी word है जैसे की मान लीजे advice word है तो advice आपका singular noun होता है और आप इसका plural form नहीं बना सकते admission भी जो होता है admission भी हमेशा singular form में होता है और आप इसका plural form नहीं बना सकते information का भी आप plural form नहीं बना सकते उसी तरीके से अगर drought word है तो drought का भी plural form नहीं बना सकते ये सारे के सारे noun होते हैं ये सारे के सारे जो noun होते हैं ये सब singular form में होते हैं ठीके? याद रखना अब इसको मैं क्या करता हूँ आप एकदम सिलसलेवार तरीके से आपको बता देता हूँ देखे कुछ ऐसे नाउन होते हैं जो की beard singular होते हैं यानि जो हमेशा singular form में होते हैं आप उनका कभी भी plural form नहीं बना सकते जैसे की luggage होता है सुना होगा आपने इसके बारे में या फिर baggage होता है लेकिन ये सबसे ज़्यादा कौन सा word देगा तो advice देगा या फिर information देगा या फिर आपके सामने admission देगा ठीक है इसी तरीके से आपके पास word देगा machinery remember रखना कौन सा word देने वाला है machinery ठीक है उसी तरीके से word होगा कौन सा drought, etc इस तरह कि जितने भी words होते हैं आप इनका plural form नहीं बना सकते including poetry हो गया scenery हो गया ये सारे word का सच कहें तो जितने भी uncountable nouns होते हैं यानि जिनहें आप गिन नहीं सकते अगर आप इनका plural form बनाओगे तो statement right नहीं क्या होगा wrong हो जाएगा ठीक है अब ये हो गया कि ऐसे nouns जो always singular form में होते हैं उनका कभी भी आप plural form नहीं बना सकते और अब बारी आती है ऐसे nouns की जिनका जो हमेशा plural form में होते हैं जो हमेशा plural form में होते हैं और आप इनका कभी singular form नहीं बना सकते जैसे कि police हो गया या people हो गया या shoes हो गया, trousers word होता है, है ना, speckles होता है, तो ये सारे words पहले से ही plural है, अगर आप इनका singular form बनाते है, तो statement right नहीं wrong होगा, अच्छा, इनके साथ जो verb इस्तेमाल में आएगा, वो भी कैसा होगा, plural होगा, तो ये भी याद रखना, जैसे अगर कहीं पे लिखा गया कि police has, और फिर लिखा गया count the thief, तो अगर ऐसा लिखा जाता है, तो statement right नहीं wrong होगा, यहाँ पे police जो है वो एक plural noun है, और इसके साथ वो plural यानि has नहीं क्या आएगा, have आएगा, clear, तो ये concept जो है वो आप लोग clear रखेगा, ठीक है, अब देखिए syntax का question है, subject, verb agreement का question है, इतना critical, इतना important होता है, क्या बताऊं मैं, है ना, तो चलिए नहीं मैं बता देता हूँ, ठीक होता क्या है, अगर मान लिजिए बहुत सारे noun, बहुत सारे noun, बहुत सारे noun, अगर preposition से जुड़े हो, preposition से जुड़े हो, तो इसमें जो verb आएगा, वो हमेशा किसके according आएगा, first वाले noun के according आएगा, ओके, चलिए देखते हैं, यहाँ पे company decision noun हुआ, to हो गया हमारा preposition, उसके बाद hundred of workers क्या हो गया, noun, तो जब noun preposition, noun preposition noun चलता है, तो verb आता है, first वाले according, और first में decision जो है, वो singular है, इसने verb singular आना चाहिए, यानि कि have नहीं कि आना चाहिए, हैज, clear, तो एक तो यह concept examination में खूब जम के question पूछता है, यह ध्यान में रखेगा दूसरा, अगर मान लिजे कि एक से ज़्यादा subject, अगर एक conjunction से जुड़े हूँ, तो आने वाला verb हमेशा किसके according आएगा first वाले के according आएगा जैसे अगर मैंने लिख दिया राज और फिर मैंने लिखा as well as his friends ठीक है, और हमें decide करना है कि has ले या have ले, तो बहुत easy है, बहुत easy है, यहाँ एक subject राज है और दूसरा his friends और दीच में एक conjunction है as well as, तो इसमें जो verb चलेगा वो हमेशा first वाले के according और राज singular है, इसके verb आएगा singular, यानि have नहीं क्या होगा, as तो यह दूसरा concept है, जो syntax का बहुत जादा important concept है और exam में खुब पूस्था भी है है ना, तीसरा जो concept होता है कि एक से ज़्यादा subject हो और दोनों के पहले एक के conjunction लगा हो, तो verb चलेगा last वाले subject के according, जैसे अगर लिखा गया either Raj or his friends, अगर ये लिख दिया गया और आगे पूछा गया कि has लोगे या have लोगे तो बहुत बहुत simple सी बात है, देखो एक subject Raj, दूसरा his friends इसके पहले लगा conjunction either और इसके पहले लगा और तो इसमें जो verb चलेगा, वो हमेशा last वाले के according चलेगा, जब भी double conjunction आएगा, तो last वाले के according चलेगा, और last में his friends लिखा गया, जो कि plural है तो verb भी plural आएगा, यानि has नहीं क्या होगा, have, तो ये तीन concept syntax का कभी भूलना मत और इसके पहले जो मैंने concept बताया कि अगर आप कुछ noun देखे तो वो हमेशा singular होता है, और कुछ noun हमेशा plural होता है, और जो हमेशा singular होता है, उनके साथ हमेशा singular verb यूज़ करते हैं, और जो हमेशा plural होता है, उसके साथ हमेशा plural verb का यूज़ जो है, वो करते हैं ठीक है, चली, आगे बढ़ते हैं question number 3 के तरफ लिका, the report highlights the importance of investigating in renewable energy sources which can help, देखे, verb का ये भी error काफी जम के पूछता है, हालांकि इतना सस्ता error है कि मैं क्या बताऊ ठीक है, लेकिन समझ लीजिए देखिए, अगर किसी sentence में is, am are, was were, be या been, इन में से कोई भी एक helping verb लगा हो, तो इनके साथ जो main verb का इनके साथ जो और फिर कुछ होता है क्या, जैसे एक होता है have, एक होता है has और एक होता है हमारा have, फिर होता है modal scan, could, may, might, should, would, shall, will, must उके, उसी तरी के सगर देखे तो हमारा होता है out, dare, need, और used ठीक है, अब देखे होता क्या है ना कि इन सब के साथ main verb के लगने का अपना एक fixed pattern है जो आप लोग पहले से भी जानते होंगे लेकिन जब exam में question आता है तो फसा दिये जाते हैं, ठीक है अब इनके साथ, इनके साथ अगर main verb का form चलेगा तो वो हमेशा mb4 चलेगा इनके साथ जो main verb का form होगा वो हमेशा third होगा वो एक कदम आगे चलके पूछता है अब देखे पहले इस question को देख लीजे यहाँ पे can लगा और जब can लगता है तो main verb का पहला form यूज़ में आता है लेकिन इसने help में s लगा दिया किसी भी verb में s लगाने से वो main verb का पांचवा form हो जाता है जबकि हमें first form लेना है तो जैसे ही इसमें से s हटेगा यह mb5 बदल के क्या हो जाएगा mb1 यानि किसी भी verb में s लगा दें तो वो mb5 होता है s हटा दें तो वो mb1 होता है और can के साथ हमेशा mb1 लगाते है और इस कारण से helps नहीं help का use upload करेंगे तो यह तो पता चल गया कि इसमें mistake है लेकिन exam जो होता है वो एक कदम आगे की चीज़ है वो क्या करेगा वो can का use करेगा और can के बाद play लिख देगा और and लिखेगा scarcely लिख देगा ठीक है और scarcely लिखने के बाद जो है वो लिख देगा beats ठीक है हमारा ध्यानना इतने पही होता है कि चलो can है तो can के साथ mb1 लगा दिया ठीक है बट ऐसा नहीं है वो एक कदम आगे बढ़ाएगा और थोड़ी दूरी पे जाके verb का format बदल देगा अब क्या होता है लोग दूर पे जाके सोचते नहीं है यही सबसे बड़ी problem है यहां तक पहुंचते पहुंचते वो भूल जाते है कि एक main verb हमेशा अपने helping verb के according होना चाहिए और यही सबसे बड़ी गलती जो है वो हो जाती है तो याद रखना कि can के according प्ले लिया तो and के बाद का भी verb समान होना चाहिए यानि beats नहीं आप use करोगे beat का तो यह एक problem थी चलो तो यह पूरे का पूरा structure जो है एकदम दिमाग में रखना यह जो नहीं जानता उसको तो examination में problem होनी ही है यह आप मान के चलो ठीक है चले अगले question की ओर चलते हैं हम लो मैंने कहा था ना कि आप जितने भी concept होंगे ना वो काफी critical होंगे काफे important होंगे मतलब इतने important कि उनसे question आना एकदम मान लो exam ने fix है अगर 5 question उचा है तो 3 से 4 question के ओल इसी से होंगे यानि अभी जो मैं आज बताने जा रहा हूँ जितने भी concept मैं बता चुका हूँ या बताने जा रहा हूँ तो इसी से होंगे है ना चली अगले question की ओर चलते है the journalist wrote an article about effects of climate change which is becoming an increasing concern worldwide ठीक है अब देखो यहाँ पे use किया road का ठीक है किससका use किया road का अब ride का past participle हमारा कौन होता है road होता है चलो ठीक है an article about the effects of climate change which is becoming यह become हो रहा है ऐसा नहीं कह सकते यह तो already एक समस्या बन चुकी है तो जब यह already एक समस्या बन चुकी है तो which is becoming नहीं इसे कहना चाहिए which has become यह कहना चाहिए यानि correct tense का use करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है लेकिन मैं आपको बता दूँ इसको पढ़ते हैं हम लोग sequence of tense में इसको हम लोग पढ़ते हैं sequence of tense में याद रखेगा अगर मान लीजे एक से ज़्यादा sentence अगर मिला के एक complete question अगर आपका बनाया है ठीक है अगर एक ही question में दो दो तीन तीन sentences ऐसे दिये गए है question को थोड़ा लंबा कर दिया गया है तो इसमें आपको tense के sequence को हर एक sentence में maintain करना होगा ये बहुत जरूरी है और इसमें करना भी कुछ खास नहीं है तब तक जब तक कि कोई ऐसा extra conjunction use में ना आ जाए आप कोसिस करते हैं कि हर एक sentence को आप एक ही tense में रखें अब जैसे मान लीजे कहीं after आ गया कहीं before आ गया तब तो tense का change होने के possibility बढ़ जाएगी कहीं पर yesterday present में तो शुरू हुआ लेकिन last में जाके वो yesterday लगाया तो हो सकता है कि अगला जो sentence है वो आपका yesterday के कारण से किस में चला जाए past में चला जाए है ना तो अगर इस तरह की कोई बात है अगर नहीं है तो normal case में क्या होता है कि आप कोसिस करेंगे कि सारे sentences को जो है वो आप किस में रखे past to past या फिर उससे कहते हैं कि अगर एक present में है तो दूसरा भी present में और तीसरा भी present में अगर एक future में है तो दूसरा भी future में और तीसरा भी किस में होगा हमारा future में तो एक तो यह general sequence आप follow करने की कोसिस करेंगे इससे कई सारे questions बन जाते एक आपने देखा past में और दूसरा present में तो present वाले को काट के आप किस में भेज़ दिये past में अब आप यह कहेंगे कि sir hedge लगा हुआ है तो यह past कैसे है देखो hedge होता तो present में ही है लेकिन यह बताता है कि आपका काम पूरा हो चुका है ठीक है मतलब यह हो नहीं रहा यह काम पूरा हो चुका है यानि intending to past है यह है ना मतलब past की और जुका हुआ है और इसी कारण से जब कोई person article लिखता है तो लिखता है तो जाहिर सी बात है कि वो उस घटना के बारे में लिखेगा जो घटना जो वो पहले हो चुकी है है ना तब उस situation में आपको कोई past का look देना ही होगा यह जो sentence है यह ऐसा sentence है जो past के लिए भी एक truth था और present के लिए भी एक truth है और इसी कारण से हमने इसमें present perfect का use किया जो past का भी indication देता है और present का भी indication देता है तो एक तो यह वाली बात आपको follow करनी है एक और बात मैं आपको बता दे रहा हूँ वो भी exam में काफी ज़्यादा पुछता है जो जरूरी लगेगा उसका screenshot आप लोग जरूर ले लेना है ना क्योंकि PDF तो question कहीं मिल पाएगा जो मैं explain करता हूँ ना तो आप इसकी जो है वो क्या कर लेना screenshot ले लेना बहुत important आज की class है है ना ओके चलिए यह भी याद रखना बहुत ज़्यादा important है इसमें होता क्या है मान लीजे कोई भी एक conjunction है तो यह conjunction क्या कर रहा होगा यह minimum दो sentences को S1 और S2 को क्या कर रहा होगा आपस में जोड रहा होगा connect कर रहा होगा हाँ आप यह कहेंगे कि conjunction के साथ लगा हुआ जो sentence होगा आप इसे कह देंगे conjunctional clause और जो extra clause है उसे आप primary clause कह दीजे कुछ लोग result clause भी कहते हैं तो आप यह दिमाग में रखिएगा अब इसमें important बात जो है वो मैं बता दे रहा हूँ आपको ठीक है अगर माल लीजे किसी sentence में conjunction है before तो before के ठीक बाद वाला जो sentence होगा वो हमेशा रहेगा sample past में ठीक है वहीं जो extra वाला जो sentence होगा वो हमारा चला जाएगा past perfect tense में ठीक है उसी तरीके सा अगर before ना होके after हो तो after के साथ वाला देकर before का उल्टा after तो structure भी उल्टा हो जाएगा यानि after के ठीक बाद वाला जो sentence होगा वो होना चाहिए past perfect में और जो इधर होगा ये हमारा क्या होगा simple past में होगा ये सब structure इतना important है exam में खुब जम के पुश्ता है उसी तरीके से मान लीजे कि हमने use क्या तो when को equilibrium कहते हैं हम लोग मतलब इसके दोनों तरफ जो है वो एक ही pattern को follow करते हैं इधर भी simple past और इधर भी हमारा use में क्या आएगा simple past use में आएगा ठीक है उसी तरीके से conjunction होता है while while के ठीक बाद वाला जो sentence होगा वो हमेशा past continuous में change हो जाएगा जबकि जो इसका external sentence होगा वो हमारा चला जाएगा simple past में ये हमारा चला जाएगा simple past में उसी तरीके से conjunction होता है since तो since के ठीक्स बाद वाला जो sentence होगा ये चला जाएगा simple past में और जो external sentence होगा वो हमारा या तो past या तो present और साथ में आप कह सकते हैं perfect continuous इसमें क्या कर जाएगा transform कर जाएगा तो यह जो चीज आप देख रहे हैं यह बहुत जावा critical है ठीक है यह बहुत ज़्यादा important होता है अगर आप इसका ध्यान नहीं रखेंगे तो बहुत ज़्यादा problem होनी है राइट चली ठीक है otherwise the economy will suffers same mistake है ना यहाँ पे यूज कर दिया will suffer लेकिन थोड़ी देर पहले मैंने बताया कि will के साथ main verb का पहला form यूज करते हैं और इसके कारण से suffers नहीं आप यूज करेंगे किसे इसका suffer का यूज करेंगे तो यह हमेशा ध्यान में रखना कि helping verb के according ही आपका main verb हो सबज में आ new tax अब सोचो अगर information में S लगाया होता तो क्या यह statement right होता नहीं information में S लगेगा तो statement वहीं पर wrong हो जाएगा है ना चलिए खैर ऐसा तो है नहीं about the new tax regulations that are expected to affect यह problem बहुत बढ़ी है इसको कहते infinitive full infinitive यह कहा जाता है इसे ठीक है right अब देखो full infinitive के साथ क्या है देखे 2 के साथ हमेशा हम लोग main verb का पहला form यूज करते है तो इसलिए 2 के साथ effects नहीं हमारा क्या चलेगा effect अब मैंने आपको पहले ही बताया कि यह जो 2 होता है ना हमारा तो 2 के साथ जब mb1 लगाते है और कि इसे भी वर्ब में जब s लगा दोगे तो वो तो mb5 हो जाएगा and we need the mb1 यानि first form of the main verb ठीक है so that आप यह नहीं कह सकते to effects आपको कहना होगा to affect है ना तो यह याद रखना कि 2 plus mb1 2 के साथ हमेशा mb1 लगता है लेकिन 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 एक और बात 2 plus mb1 के बीच में अगर जाएगा आपको पहले कहना होगा yet उसके बाद 2 लगाना होगा और उसके बाद mb1 और तब जाके हमारा statement जो है वो क्या होगा right होगा मतलब अगर कोई यह बोलता है कि to yet go तो यह wrong है आपको कहना पड़ेगा yet to go और तब ही जाके statement हमारा क्या होगा right होगा clear अब एक और चीज़ मैं बता रहा हूँ यह जो चीज़ देख रहा हूँ यह बहुत बहुत बदमाश है बहुत हरामी है ठीक है yet की ना अपनी एक अलग कहानी है और यह चार भागों में बटा होता है कितने भागों में बटा होता है चार सबसे पहला yet का जो use है वो एक negative sentence म यह कर सकते हैं दूसरी बात कि sentence में या तो have लगा हो या तो has लगा हो नहीं तो had लगा हो तीसरी बात कि yet का use always sentence के end में होता है और चौती बात कि yet का use हमेशा 2 plus mb1 के ठीक पहले होता है बीच में नहीं होता ठीक है चले एक और बात में बता रहा हूँ की अगर माली जैसे मै मैंने लिखा I have done this work yet, अगर मैं ये लिखूँगा तो statement रॉंग होगा, क्यों? क्यों इसलिए ये, क्योंकि मैंने yet का use किया sentence के end में, सही है, ये वाला पूरा हो गया, yet का use मैंने किया, जे sentence में have has had है उसमें, तो भी सही है ये, लेकिन इसमें not नहीं लगाया, इसलिए ये sentence ठीक है, तो ये चारों में से अगर कोई भी एक बात अगर नहीं है sentence में, तो statement जो है, वो क्या हो सकता है, रॉंग हो सकता है, ये बात का पूरा ध्यान रखेगा आप लोग, ठीक है, तो yet वाले में ये एक बहुत ज्यादा critical issue होती है, जब आप differences के उपर बात करी रहे हैं, तो कुछ और भी differences मैं आपको बता देता हूँ, यहीं पर clear कर देता हूँ, वो होता है difference, difference between very and much, ठीक है, very और much के बीच का difference, सबसे पहले तो ये दोनों के दोनों क्या है, adverb है, तो adverb है तो ये किसकी किसकी quality बता सकते है, verb की और किसकी quality बता सकते है, adjective की, ठीक है, चिया एक काम किया, एक ले लिया मैंने vary, और एक मैंने ले लिया much, ये कटम-कुटम वाला हम लोग नहीं खेलने वाले हैं, तो एक में ले लिया vary, vary के साथ अगर कोई verb आएगा, तो वो verb हमेशा ing में चलेगा, और vary के साथ अगर कोई adjective आएगा, तो हमेशा positive degree में चलेगा, much के अगर कोई adjective आएगा, तो वो हमेशा comparative degree में होगा, और इसी करण से क्या होता है, कि अगर कहीं पे लिखा गया, very, interested, अगर ऐसा लिखा गया है, तो आप ये मान के चलो कि ये statement right नहीं क्या है, wrong है, इसके place पे आपको लिखना पड़ेगा, very, और very के बाद लिखना पड़ेगा interesting, और तभी statement right है, और या तो फिर आप लिखेंगे much, और much के बाद आप क्या लिख देंगे, interested, तो statement हमारा क्या होगा, right होगा, दूसरी बात ये होती है, कि अगर मान लोग कहीं पे लिखा गया, very, और very के बाद लिख दिया गया, smarter, तो ऐसा लिखना wrong है, क्योंकि smart में ER smarter, और तब जाके हमारा statement क्या होगा, right होगा, ओके, तो ये सब जो होते हैं, important concept होते हैं, इनका ध्यान दखना बहुत ही ज़्यादा ज़्यूरी है, क्योंकि इनसे कभी भी question exam में पूछ सकता है, है ना, चलिए, आगे बढ़ते हैं हम लोग, next देखते हैं, next जो हमारा question है, उ emphasized on the need for stricter laws, need के साथ इसने क्या लगा दिया, for लगा दिया, ठीक है, लेकिन need के साथ, आप लगाते क्या है, तो आप preposition क्या लेंगे, off लेंगे, अगर आप for लेंगे, तो ये सो करेगा किसस को, demand को, जो की पूरी तरीके से क्या है, गलत है, तो आपको यहाँ पे need of stricter laws लि decline, देखे, problem क्या है, यहाँ पे लिखा गया have, have के साथ bin, और bin के साथ क्या लिखा गया, decline, यहीं पर सबसे बड़ी गलती जो है, वो हो गई, कैसे, एक होता है हमारा active, और एक हमारा होता है passive, ठीक है, सबजम्यार ये बात, और इसके problem में बहुत फसाता है लोगों को, देख से बोल रहा हूँ, subject ने काम किया, मतलब subject ने verb किया, तो यह active वो इसे, और अगर काम, जिसे grammar में आप बुलाते हैं, verb, अगर ये subject के उपर हुआ, तो ये active नहीं, ये passive है, फिर साथ सुनो, subject ने काम किया, तो active, काम subject के उपर हो गया, तो ये है passive, अब मान लिजे कि is, am, are है, तो is, am, are, या, watch, या were, ये सब के साथ हम लोग main verb का fourth form लगाते हैं, लगाते हैं ना, लेकिन, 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 जड़ा समझो, इसी का जब passive बनाएंगे, तो इनके साथ being लग जाएगा, और being के साथ आप क्या ले लेंगे, mb3 ले लेंगे, तब ये क्या हो जाएगा, passive, उ इनके बाद हम लोग क्या लगाते हैं, v3, तो याद रखना कि ये जब bin लगता है, तो ये v3 का form लेगा, यानि कि decline नहीं, ये क्या हो जाएगा, declined, अब आप पुछेंगे, कि सर ये declining भी तो हो सकता था, यानि present perfect continuous भी तो हो सकता था, active voice में, नहीं हो सकता था, क्योंकि इसमे ना तो far है, और ना ही इसमें sense है, और ना ही duration का कोई sense आ रहा है, इसलिए इसमें present या past perfect continuous वाले structure का use नहीं हो सकता, और इस कारण से has been के बाद, आप mb4 यानि declining नहीं लगा सकते, तो ये है हमारा passive voice, और passive voice में चाहे helping work कोई भी हो, main work का हमेशा आपको third form यूज करना है, और इसी कारण से decline में हमने ED लगा दिया, चलिए अगले question की और चलते हैं, question number 9, ये जो आप second last question देख रहे है, the journalist interviewed several experts on the subject who shared their valuable insights and opinions, अब देखो इसमें क्या है, हमने बोला, the journalist interviewed several experts on the subjects who shared their valuable insights and opinions, अब experts on the subject थोड़ी होता है, ये तो simple mistake है, experts of the subject, experts of the subject, उस subject का expert, तो का के संस में on नहीं लगाते हैं, क्या लगाते हैं, off लगाते हैं, तो इस कारण से ये क्या हुआ हमारा wrong हुआ, चलिए next question की और चलते हैं, question number 10, the news article discussed the impact of technology on job opportunity which are rapidly changing, same mistake, लिखा गया which are rapidly, rapidly changing, ठीक है, तो ये यूज कर रहा है active voice, लेकिन यहां पर क्या है, ये जो opportunities हैं, ये खुद ही बदल रही हैं, ये opportunities किसी और को नहीं बदल रही, बलकि ये सारे अबसर खुद ही बदल जा रहे हैं, तो जब subject करे तो active, और जब subject के ऊपर ही हो जाए, तो passive voice, यानि यहां पर passive voice होना चाहिए था, और मैंने आपको पहल नहीं बताया था, कि passive voice में चाहे helping verb कोई भी हो, main verb का हमेशा 30 रहा form यूज में आता है, और इस कारण से changing नहीं, आप यूज करेंगे, changed का, clear? तो ये आपने 10 questions के थूँ, आज verb के जितने भी तरह के issues, critical issues और problems होती हैं, उनको आपने देखा, एक और class हम लोग verb का तुरत वर्ब में एक चाप्टर नहीं आता, वर्ब में क्या क्या आता है, सुन लो, वर्ब है, non-finites है, finites है, ये सब 3-3 चाप्टर है, और फिर सोचो tense है, voice है, narration है, है ना, syntax है, subject verb agreement, ये सारे चाप्टर मिला के मैं वर्ब बोल रहा हूं, और अगली class में क्या करेंगे, बचे खु नाउन पर नाउन, adjective, adverb, बलाबला, खतम कर दूँगा, और एक class preposition की, तीन class में एक दम grammar के धज्जी उड़ जाएगी, एक दम या मान के चलो, ठीक है, चलिए, मिलते हम लोग अपनी class में, अगली class में, तब तक के लिए, thank you so much, लेकिन सुनो, वीडियो को जड़ा लाइक क सबस्क्राइब कर लेना, और आप इस वीडियो को जितना possible हो, शेयर करिए, दूर दूर तक शेयर करिए, बहुत मज़ा आने वाला है आगे, ठीक है, मैं बताओंगा कैसे, है ना, thank you so much.